दिन भर की सभी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले।
दुनिया की सबसे छोटी बच्ची अब घर जाने को तैयार। जन्म के समय एक सेब के बराबर था वजन। जी हाँ दोस्तों, पिछले साल अक्टूबर महीने में जापान में दुनिया के सबसे छोटे बच्चे ने जन्म लिया था, जिसका वजन महज दो सौ अट्ठावन ग्राम था। दुनिया की सबसे छोटी बच्ची का जन्म कैलिफोर्निया के एक अस्पताल में दिसंबर 2018 में हुआ था। जन्म के समय इस बच्ची का वजन एक सेब के बराबर यानी सिर्फ 245 ग्राम था और इसी वजह से अस्पताल के ही एक कर्मचारी ने बच्ची का नाम सैबी रख दिया था। सैबी का जन्म महज 23 हफ्तों में ही हो गया था। बच्ची का वजन काफी कम होने की वजह से उसे जन्म के बाद 5 महीनों तक नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट में रखा गया और इसी महीने बच्ची को अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया है। अब उसका वजन 2 किलो 500 ग्राम हो चुका है। डॉक्टरों के मुताबिक इससे कम वजनी बच्ची अब तक के इतिहास में आज तक पैदा नहीं हुई। इस बच्ची के जन्म से पहले दुनिया के सबसे छोटी बच्ची के जन्म का रिकॉर्ड जर्मनी के पास था, जहां साल 2015 में दो सौ बावन ग्राम के बच्चे ने जन्म लिया था। बता दें कि जापान में जिस बच्चे का जन्म हुआ था उसे भी पिछले महीने ही डिस्चार्ज किया गया था और करीब 7 महीने तक उसे अति गहन चिकित्सा कक्ष में रखा गया था। अब उस बच्चे का वजन करीब 3 किलोग्राम हो चुका है। इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।